तो देखो, इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे टूल्स के बारे में जो कि आपको यूज़फुल रहेंगे। बिल्कुल आपको प्रेजेंटेशन अगर बनानी है एआई के थ्रू, अगर आपके पास कोई टॉपिक है और आपको प्रेजेंटेशन बनानी है, तो मैं आपको थ्री ऐसी यूज़फुल वेबसाइट बनाऊँ बताऊँगा जो कि एक्चुअली में फ्री है और जो कि आ, आप लोग यूज़ कर सकते हैं आपका प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। और ये जो वेबसाइट है इसको मैंने पर्सनली यूज़ करा है तो आपको इसलिए बता रहा हूँ। और डायरेक्टली हम चलते हैं वीडियो में। तो सबसे पहली और सबसे बेस्ट वेबसाइट जो मुझे लगती है वो है आपकी गामा एआई। ये जो गामा ऐप है, आप इसका वेबसाइट पर यहाँ पर देख सकते हैं, Gamma app, G A double M A. तो गामा जो है ये ऐप है, यहाँ पर इस तरीके का आपका इंटरफेस है। आप यहाँ पर जैसे ही आएंगे आपको साइन इन करना पड़ेगा और आपको यहाँ पर क्रिएट न्यू एआई आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन आएगा, जनरेट और टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म। अब ये जनरेट मतलब आप टोटली यहाँ पर जो है एआई के थ्रू आप बना सकते हैं, और टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म मतलब आपको यहाँ पर अगर कोई भी आपके पास टेक्स्ट है तो आप वहाँ यहाँ पर पेस्ट करके एआई के थ्रू प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। अभी जनरेट पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर आपसे टॉपिक पूछेगा आपको कैसा बनाना है, प्रेजेंटेशन बनाना है, डॉक्यूमेंट बनाना है या फिर वेब पेज बनाना है। तो प्रेजेंटेशन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका टॉपिक पूछेगा कि आपको किस टॉपिक पे बनाना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही कोई भी टॉपिक डालेंगे तो आपका जो है प्रेजेंटेशन रेडी हो जाएगा। तो ये एक पहला मेथड है, ये जो मैंने आपको बताया। दूसरा जो इसमें जो दूसरा टूल जो था टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म, इस पर भी आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको बेसिकली जो भी आपका टेक्स्ट है, जो भी जिस पर भी आपको प्रेजेंटेशन बनाना है, जैसे आपका कोई बुक का टॉपिक है तो आप यहाँ पर वो टेक्स्ट को जस्ट पेस्ट कर दीजिए और यहाँ पर आपको लेंथ भी बता सकते हैं कि आपको कितना लंबा प्रेजेंटेशन बनाना है, शॉर्ट या लॉन्ग। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर जनरेट करेंगे तो यहाँ पर आपका प्रेजेंटेशन बन जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ प्रेजेंटेशंस बनाई थी, आपको एक बार दिखा देता हूँ मैं। जैसे कि मैंने ये जो प्रेजेंटेशन बनाई थी फिजियोथेरेपी के ऊपर, तो इस तरीके से इसने मुझे प्रेजेंटेशन बना के दी थी। काफ़ी बढ़िया प्रेजेंटेशन मुझे लगी है। यहाँ पर मैंने इसको अपना पूरा रिसर्च जो भी मैंने करा था यहाँ पर इसको प्रोवाइड करा था और इसने इस तरीके से पूरी प्रेजेंटेशन बना के दी है। तो this was the first tool, Gamma. Second tool जो है that is tome AI. इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा ऑलरेडी। tome AI जो है इसमें भी आप प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। इसमें आप इसको tome AI पे एक बार आपको लॉगिन करना पड़ेगा और जैसे ही आप इसमें लॉगिन करते हैं then you can make your own presentations with the help of AI. एक बार मैं इसमें लॉगिन करके आपको दिखा देता हूँ। बिल्कुल आप लोग, आप लोग के सामने ही मैं ये कर रहा हूँ और मैंने इसमें ऑलरेडी काफ़ी प्रेजेंटेशन बनाई हुई है। इसमें आप लोग एआई का यूज़ करके डायरेक्टली प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ कैसे आप बना सकते हैं। यहाँ पर आपको क्रिएट पे क्लिक करना है। क्रिएट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर पूछेगा आपको क्या बनाना है, तो क्रिएट प्रेजेंटेशन अबाउट। आप जैसे यहाँ पर आएंगे क्रिएट प्रेजेंटेशन अबाउट, यहाँ पर आपसे टॉपिक पूछेगा तो मैं डाल देता हूँ veterinary, V E T I R I N A R Y, okay. Generate पे क्लिक करता हूँ और कुछ ही देर में आपके सामने ये प्रेजेंटेशन बना करके रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ सकता है, थोड़ा सा आपसे कुछ कुछ पूछेगा चीज़ें, तो आपको वो बता देना है कि आपको कैसा लेआउट चाहिए या फिर आपको कैसी चीज़ें चाहिए। तो ये सब आपको यहाँ पर क्रिएट आपके सामने होगा और आपको बिल्कुल यहाँ पर दिखेगा कि किस तरीके से प्रेजेंटेशन रेडी कर रहा है। देखो आपको यहाँ पर दिख रहा है और फिलोसफी एंड अप्रोच इसने लिखा है यहाँ पर, बढ़िया सा ये अपना प्रेजेंटेशन आपका बना देगा आपके सामने। तो ये इस तरीके से आप यहाँ पर टोटली देख सकते हैं कि किस किस तरीके से इसने प्रेजेंटेशन बना दी है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन पेज अभी इसने बनाए थे।
और इस तरीके से टोटली ये प्रेजेंटेशन बनाने में हेल्पफुल रहता है। तीसरा जो टूल है, देखो फर्स्ट टूल मैंने बताया आपको गामा, सेकंड टूल जो मैंने आपको बताया टॉम ए आई, थर्ड जो मैं आपको बता रहा हूँ that is that is this Google. आपका जो गूगल होता है ना, गूगल का जो बेसिकली ये जो स्लाइड्स वाला जो फीचर है गूगल स्लाइड्स, तो यहाँ पर अगर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको एक एक्सटेंशन को डाउनलोड करना है। आप जैसे गूगल स्लाइड्स पर आएंगे तो वहाँ पर आपको एक आपको बेसिकली इस तरीके से ऑप्शन दिखते हैं और यहाँ पर आप जैसे ही अपने जो एडॉन्स में अगर आप आएंगे, एडॉन्स अगर आपको ऐड करने पड़ेंगे, यहाँ पर एक्सटेंशन में जा करके आपको एडॉन्स ऐड करने हैं और जैसे ही आप इसमें स्लाइड्स ए आई, आपको इस तरीके से ये प्रेजेंटेशन, ये जो एक्सटेंशन है इसको ऐड करना है slides A I dot I O, तो आपको इस, इस पर क्लिक करना है और इस तरीके से ये स्लाइड्स ए आई जो है ये एक्टिवेट हो जाएगा और आप इसमें इसके थ्रू भी प्रेजेंटेशन बना सकते हैं डायरेक्टली अपने गूगल स्लाइड्स में। एक बार मैं आपको करके दिखा देता हूँ। वैसे तो मैंने इसका प्रीवियसली यूज़ करा था तो मेरे पास जो इसके फ्री क्रेडिट्स होते हैं वो मेरे पास यूज़ हो गए होंगे, बट फिर भी मैं देखता हूँ, यस यहाँ पर मेरे जो है क्रेडिट क्रेडिट्स जो है वो पूरे पूरे मैंने यूज़ कर लिए है because मैंने इसके थ्रू थ्री प्रेजेंटेशन ऑलरेडी बना ली है। बट इसमें थी इसमें ये बात है कि इसमें बस तीन ही बना सकते हैं, तीन प्रेजेंटेशन बना सकते हैं स्लाइड्स आई ओ के थ्रू। बट ये जो गामा ए आई है और जो टॉम है इसमें कोई भी लिमिट नहीं है, आपको जितने प्रेजेंटेशन बनाने हैं आप उतने बना सकते हैं। सो I think so ये आपको वीडियो यूजफुल लगा हो। Thank you so much for watching the video till the end and subscribe कर देना अगर आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो तो। Welcome to the video.